इस वीडियो में मैंने बहुत ही इंटरेस्टिंग puzzle डिस्कस करी है। तो देखिए, puzzle को बताने से पहले मैं आपको इंस्ट्रक्शन बताता हूँ। So there are ten bulb in a room. एक रूम है, उसके अंदर दस बल्ब हैं। ये मैंने टेन बल्ब है, इसमें से इमेज भी प्रोवाइड करी गई है, ठीक है। कहते हैं switch panel is outside the room और ये इसमें टेन स्विचेज है। आप देखोगे मैंने नंबरिंग करके यहाँ पे आपको दे रखा है। और each corresponding to one bulb in the room, ठीक है। एक बल्ब से एक स्विच से एक बल्ब ऑन होता है, ऑफ होता है। कहते हैं you are standing outside the, ये ध्यान से पढ़ना आपको, you are standing outside of the room, your task is to map each switch to its corresponding light in the minimum number. आपको ये बताना है, करना क्या है वो बताता हूं। आपको ये बताना है कि कितने बार आप रूम के अंदर जाओगे। What is the minimum number of trip you need to enter the room to complete the mapping of each switch to its corresponding light. ये आपको मार्कर पेन प्रोवाइड किया गया है। कहता है कि आपको रूम के अंदर कितनी बार एंट्री चाहिए कि 10 के 10 जो आ, स्विच हैं वो कौन से बल्ब को कौन से स्विच से ऑन होता है, ये पता करने के लिए। तो मिनिमम नंबर ऑफ trips आपको बताना है, ये puzzle में आपको बताना है कि आप नाइन टाइम जाओगे, टेन टाइम जाओगे, एट टाइम जाओगे, that you how to tell. Agree? I hope आपको क्लियर हुआ होगा। आई अगेन सजेस्ट यू कि आप आराम से इस वीडियो को ना पहले पॉज कीजिए और पॉज करके खुद अपने लेवल पे ट्राई कीजिए, देन मैं अगले स्लाइड में इसका आंसर डिस्कस करता हूँ। ओके, चलिए मैं इसका आंसर डिस्कस करता हूँ। कहता है कि भाई आपको बताना है ना मिनिमम कितनी बार जाना। मैं पहले टेन का ना बता के दो स्विच और दो बल्ब को समझाता हूं कि भाई आपके रूम है ना, उसके अंदर दो बल्ब हैं और स्विच जो बाहर लगे हैं, तो कितनी बार जाओगे। तो देखिए मैं एक काम करता हूं, इसको ऑन कर देता हूं इस स्विच को, और इसको ऑफ कर देता हूं, और ऑन को मैं वन लिख लेता हूं और स्विच ऑफ करा उसको जीरो लिख लिया। जैसे मैं एंटर गया अंदर रूम के, एक ही बार गया मैं, मैंने देखा ये वाला ग्लो कर रहा है, ऑन है। अगर ये बल्ब ग्लो कर रहा है यानी कि ऑन है, तो यहां पे वन लिख देता हूं और ये ऑफ था, तो मुझे साफ पता लग गया कि ये जो ए नंबर है ना, ये इससे ऑन होता है, तो इसकी मैपिंग यहां पे हो रखी है। और ये जो बंद था ना, ये किससे ऑन होगा, ये इस वाले स्विच से होगा, तो यहां पे मैपिंग डन होगी सिर्फ मेरे एक बार जाने से।
इस केस में मुझे कितना विजिट करना पड़ा? एक बार करना पड़ा। डन। आप बोलोगे सर आपने करा क्या ये? आप I hope मैंने यहाँ पे जो प्रिंसिपल या रूल फॉलो करा है ना, वो क्या फॉलो करा है कि जितने भी स्विच थे ना उनको टू में डिवाइड कर लिया। भाई दो थे ना तो मैंने दो ग्रुप बना लिए, divide them into equal group, और फिर एक को ऑन कर दिया, एक को ऑफ कर दिया, change state of one group. यही प्रिंसिपल, यही तरीका है ना, मैं टेन के केस में करूंगा। लेकिन आपको समझाने से पहले मैं चार स्विच का लेता हूं। देखिए अगर इन केस चार स्विच हो और चार बल्ब हो ना, तो कितनी विजिट करनी पड़ेगी, पहले इसको डिस्कस कर लेते हैं, फिर आपको टेन वाले पे मैं आता हूं। तरीका देखिए, तरीका क्या है कि सब्स ऑन जो करना है ना, ऑन के लिए मैं वन ले लेता हूं और ऑफ करने के लिए मैं ले लेता हूं जीरो, आपको समझाने के लिए। तो मेथड क्या कहता है, कहता है भाई दो ग्रुप में बना लीजिए, यहां पे सारे ऑफ है ना, एक जैसे है ना, अगर ये एक जैसे हैं तो मैं इसको दो में डिवाइड कर लेता हूं, ठीक है, एक जैसे वालों को। इन दोनों को मैंने ऑन कर दिया और इन दोनों को मैंने ऑफ रखा, राइट। और मैं फिर रूम में जाके देखता हूं पहली विजिट में, तो ये वाला मान लीजिए रेंडमली ऑन थे और ये दोनों के दोनों हैं वो ऑफ मिले, करेक्ट। अब मैं सेकंड विजिट कर रहा हूं, ये नंबर ऑफ विजिट को रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ पे ना कितनी विजिट कर रहा हूं मैं। अब सेकंड विजिट में मैं क्या करता हूं, जो एक जैसे थे, जो सेम कैटेगरी के ना, जैसे वन वन थे, इसको फर्दर मैं दो पार्ट में डिवाइड कर लेता हूं। कर लिया मैंने दो पार्ट में, वन था तो जीरो कर दिया और इसको चेंज नहीं करा मैंने, इसको एज it is रहने दिया। सिमिलरली ये दोनों ऑफ थे ना, तो मैंने इसको दो पार्ट में डिवाइड किया, इसको ऑफ था तो ऑन कर दिया और ये जो ऑफ था इसको एज it is रहने दिया, क्योंकि एक पार्ट को करना है। देखिए change the state of switch in one group, इन दोनों में से एक पार्ट को, एक ग्रुप को ही करना है। अब आपने नोट करा, सेकंड विजिट में आप जाते हो तो देखिए जो दो स्विच ऑन है तो दो बल्ब ऑन होंगे, तो एक वन वन हुआ तो मान लीजिए ये वाला वन वन ऑन रहा, फिर आपका वन के आगे जीरो आ गया ना, यानी कि ये वन जो जल रहा था ये आपको वो मिला, बंद मिला। फिर आपका देखो जीरो और वन, जीरो और वन यहाँ पे भी मैंने लिख दिया, और ये जीरो जीरो जीरो। अब आप देखिए क्या मैपिंग है ना वो यूनिक हो रखी है क्या? बिल्कुल हो रखी है। देखिए ये वन जीरो है, ये सेकंड विजिट है, यानी कि सेकंड विजिट को मैंने रेड से रिप्रेजेंट करा है। अब आप चेक करिए, बेसिकली ये तब तक करते हैं हम जब तक यूनिक मैपिंग ना हो जाए। मेरा जो कंसेप्ट है ना वो यूनिक मैपिंग का मतलब है कि बिल्कुल इंडिविजुअल मैच नहीं करना चाहिए, एक जैसे नहीं होना चाहिए। देखिए वन जीरो है, इसमें वन जीरो कहीं नहीं है, तो ये वन जीरो अगर आप देखो तो यहाँ पे है, तो ये वाला इसके साथ ऑन होगा।
वन वन है, वन वन वाला अगर आप नोट करो तो देखिए ये वन वन वाला इसके साथ ये वाला स्विच है, इसके साथ मैपिंग हो रखी है, मतलब इससे ऑन होगा। ज़ीरो वन है, ये अगर आप नोट करो ज़ीरो वन वाला तो ये ज़ीरो वन वाला इससे ऑन होगा। और ज़ीरो ज़ीरो वाला करोगे, अगर आप नोट करोगे ज़ीरो ज़ीरो वाला है वो यहाँ से ऑन होगा। अब इनकी यूनिक यूनिक मैपिंग है ना, वो होनी ज़रूरी है, तब तक आप करते रहोगे जब तक यूनिक मैपिंग नहीं आ जाती। तो इस केस में मैंने दो बार ही यहाँ पे विजिट करा तो ये आंसर यहाँ पे टू हो जाएगा। क्या मैं आपको ठीक से समझा पाया कि चार स्विच को कितनी बार जाके करना पड़ेगा? टू विजिट में करना पड़ेगा। सिमिलरली मैं टेन को समझाऊं उससे पहले लास्ट सिक्स वाला देख लेता हूं, आप भी ट्राई कर सकते हो। रूल वही है कि जो एक जैसे है ना ग्रुप, उनको हमेशा क्या कर लीजिए, दो पार्ट में डिवाइड कर लीजिए। तो अगेन चलिए मैं समझाता हूं, ये सिक्स है ना, तो मैंने इसके दो पार्ट में कर लिए। पहले तीन है ना, उनको मैंने ऑन कर लिया, लास्ट रिमेनिंग तीन को ऑफ कर लिया। फिर जाके देखा तो मैंने तीन मान लीजिए कोई भी बल्ब मेरे ऑन मिले, बाकी ऑफ मिले, ऑफ के लिए मैंने जीरो ले लिया। फिर मैं क्या करूंगा कि ये जो सेम ग्रुप है ना, इसको टू में करूंगा, लेकिन थ्री को टू में कैसे डिवाइड करूं, तो कोई भी मैं टू और वन का ले लेता हूं, यानी कि दोनों का एक ग्रुप में ले लेता हूं, ये अकेला एक ग्रुप में ले लेता हूं। डन। सिमिलरली यहां पे भी ये दोनों को एक ग्रुप में ले लेता हूं और इसको अलग ग्रुप में। अब पहले इस पे बात करता हूं, वन वन वालों पे। कहता है कि डिवाइड करने के बाद किसी एक को ग्रुप की सेटिंग चेंज कर दो। ये वन वन है ना, इनको जीरो जीरो कर दो, इसको मैं नहीं छेड़ रहा, एज it is रहने दो, ठीक है। ये जीरो जीरो था ना, चलिए इसको वन वन कर दिया, इसको मैं छेड़ ही नहीं रहा, यानी कि ये एज it is रखा। अब नोट करना आपने, तीन बल्ब ऑन होने चाहिए। जो ऑन था ना वो जीरो हो गया, वो ऑन था ये वाला ये जीरो हो गया, ये ऑन था ये जीरो हो गया, ये भी मैं ऑन था ये मैंने जीरो लिख दिया। फिर ये ऑन था ये ऑन ही रहा, ये ऑन ही रहा, करेक्ट। फिर दो जीरो थे ये वन वन हो गए, यानी कि इस तरह से मैपिंग कर दी। ये बंद था तो बंद ही रहा। अब देखिए अगर आपने देखा ये one zero one zero same है, सेम है तो मुझे वापिस से मैं जो एक जैसे हैं उनको दो ग्रुप में डिवाइड कर लो। यहां पे एक जैसे थे, ये जीरो था तो वन बना दिया और इसको मैंने टच नहीं करा, डन। ये तो ओला यूनिक मैपिंग है। यहां पे आप देखो ये भी तो दोनों है ना, वो एक जैसे हैं, तो इनको भी दो ग्रुप में डिवाइड कर लिया। वन था उसको मैंने जीरो बना दिया, इसकी मैपिंग चेंज नहीं करी। ये जो यूनिक मैपिंग है ना, यूनिक वाले को मैं छेड़ूँगा नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा सेम का रहने देता हूँ। लास्ट में वन था तो इसमें भी वन रहने देता हूँ, लास्ट में ज़ीरो था तो यहाँ पे भी ज़ीरो रहने देता हूँ। अब देखिए इस केस में क्या हो जाएगा, ये मैंने ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो के बाद वन लिखा है ना, यहाँ पे थर्ड विजिट में ये लिख दिया, done. One zero zero bulb बंद था, वन ज़ीरो ज़ीरो यानी कि यहाँ पे ये वन ज़ीरो ज़ीरो वाली मैपिंग होगी, वन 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 यहाँ पे आप देखो वन वन वाली मैपिंग होगी। फिर आपने देखा zero one zero, zero one zero ये वाली मैपिंग यहाँ पे होगी, one zero one one, zero one one यहाँ वाली मैपिंग होगी, और ये ट्रिपल ज़ीरो वाली है ये। अब देखिए यूनिक मैपिंग हो चुकी है, कैसे, वन ज़ीरो वन यहाँ पे कहीं नहीं है, डन। अब यूनिक है तो ये एक सीधी सी हमें समझ में आ गया, वन ज़ीरो वन वाला कौन सा है, इसकी मैपिंग इसके साथ यानी कि इससे ऑन हो जाएगी, बिल्कुल ठीक है जी। वन ज़ीरो ज़ीरो कहाँ पे है, ये रहा वन ज़ीरो, इसकी मैपिंग इसके साथ हो गई, इससे ऑन होगा ये स्विच से। ट्रिपल वन वाला कौन सा है, ये वाला ट्रिपल वन वाला इसके साथ हो गया। फिर वन आप, आप नोट करोगे, ये मैं इरेज कर देता हूँ, ये तो समझाने के लिए मैंने आपको करा था। अब ये नेक्स्ट दे रखा है, इसने क्या दे रखा है, zero one zero, zero one zero कौन सा, ज़ीरो और वन ज़ीरो यानी कि इसकी मैपिंग इसके साथ होगी, ज़ीरो वन यानी कि इसकी मैपिंग इसके साथ होगी, ट्रिपल ज़ीरो जो है ट्रिपल ज़ीरो है इसकी मैपिंग, यानी कि सबकी यूनिक मैपिंग है। अगर ये यूनिक मैपिंग हो जाती है, मतलब कोई भी दो एक जैसे नहीं है इनका कोडिंग। अब यहाँ पे ये पहली विजिट थी, ये दूसरी विजिट थी, ये तीसरी विजिट थी, ये तीन विजिट में काम बन गया मेरा, डन। अब सिमिलरली अब आपको समझ में आ जाएगा टेन वाला। देखिए जो मेरा क्वेश्चन था ना, ये मेन क्वेश्चन था, इसको समझाने के लिए मैंने वो इतनी कहानी बनाई। और यहाँ पे आंसर है कि फोर विजिट जिस बच्चे ने बताया ना वो बिल्कुल ठीक है, फोर विजिट में काम हो जाएगा। देखिए कैसे, सबसे पहले क्या तरीका है, दो ग्रुप में डिवाइड कर लिया मैंने, यहाँ पे दो ग्रुप में डिवाइड करा, इनको कर लिया one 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 on कर लिया, और रिमेनिंग जो फाइव थे इनको मैंने कर दिया ऑफ। पहली विजिट होगी, इसमें कोई भी आप रेंडमली अपनी मर्जी से पाँच जो है वो मैंने ऑन कर लिए, बाकी जो है वो मैंने ऑफ कर दिए, ये मैंने ऑफ कर दिए, राइट। जीरो का मतलब ऑफ है। सेकंड विजिट करता हूं, सेकंड विजिट में क्या कहता है, जो एक जैसे है ना उनके दो ग्रुप में डिवाइड करो। ये फाइव है, दो ग्रुप में करोगे तो ऑब्वियसली तीन और दो का बनेगा, तो कोई बात नहीं, तीन और दो का ये बन गया। अब ये दो ग्रुप बन गए, एक ग्रुप की एक सेटिंग चेंज कर दो, रिवर्स कर देते हैं, इसको बिल्कुल टच मत करो, एज it is रहने देते हैं। अब ये भी इसमें भी ऐसे कर लेते हैं, दो ग्रुप का एक बना लेते हैं, फिर तीन ग्रुप का बना लो, आपकी मर्जी। इसकी सेटिंग चेंज कर दो, कर दी, इनको आप टच मत करिए, ये लीजिए मैंने टच नहीं करा। अब मैं आ जाता हूँ, ये सेटिंग या बिल्कुल सेम सेटिंग यहाँ बना देता हूँ मैं।
यहाँ पे कैसे बनाएँगे? देखिए वन ज़ीरो, ये वन ज़ीरो मैंने यहाँ लिख दिया। फिर यहाँ पे है अगर वन ज़ीरो वापिस है, वन ज़ीरो यहाँ पे आ गया मेरा। फिर यहाँ पे वन ज़ीरो है, ये लीजिए वन ज़ीरो इसकी। फिर वन वन है, वन वन है मेरा यहाँ पे बन गया वन वन। फिर वन वन है, फिर यहाँ पे वन वन बन गया। फिर ये ज़ीरो वन है, ज़ीरो वन यहाँ पे बन गया। फिर ये ज़ीरो वन वापिस है, फिर ज़ीरो वन यहाँ पे आ गया। फिर ये तीन ज़ीरो वाले हैं तो एक ज़ीरो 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 और ये बन गया। दो विजिट होगी। अब यूनिक मैपिंग अभी तक स्विचेस में नहीं हुई है। अब मैं क्या करूँगा नेक्स्ट, देखिए ये तीनों एक जैसे हैं ना, इन तीनों को मैं क्या करूँगा, ये जो तीनों एक जैसे हैं इनमें से मैंने हाफ कर लिया, ये हाफ कर लिया, ठीक है। दोनों की सेटिंग चेंज कर दी, वन वन लिया, इसकी सेटिंग चेंज नहीं करी, ठीक है। इसको भी मैंने दो एक जैसे है, हाफ सेटिंग चेंज कर दी, वन वन है, इसको ज़ीरो कर दिया, इसको मैंने छेड़ा ही नहीं, एज it is रखा। ये दोनों एक जैसे, इनकी सेटिंग चेंज कर दी, ज़ीरो वन है तो मैंने यहाँ वन के बाद ज़ीरो कर दिया और इसको मैंने वन ही रखा। यहाँ पे भी सेटिंग चेंज कर दी, यानी कि मैंने इसको ये ज़ीरो ज़ीरो था, इनको दोनों को वन बना दिया, इसको मैंने टच नहीं किया, ठीक है। अब ये एज it is कर देते हैं, ये वन ज़ीरो वन, तो वन ज़ीरो वन यहाँ पे बन गया। फिर ये वन ज़ीरो वन तो दो बार है, यानी कि ये वाला वन ज़ीरो वन हो गया, एक वन ज़ीरो वन यहाँ पे बना दिया। फिर one zero zero one zero zero देखोगे तो ये होगा वन ज़ीरो ज़ीरो, अब वन ज़ीरो ज़ीरो बन जाएगा, यहाँ वन ज़ीरो ज़ीरो ये बना दिया मैंने। फिर वन वन ज़ीरो ये बन जाएगा वन वन ज़ीरो, ये भी हो गया। फिर ट्रिपल वन वाला यहाँ पे देखो, ये ट्रिपल वन वाला बना दिया। फिर zero one zero, zero one zero ये बन गया। फिर ज़ीरो वन वन, फिर zero one one, zero one one में ये बन गया। फिर zero zero one, zero zero one यहाँ पे, ज़ीरो ज़ीरो वन यहाँ पे और ट्रिपल ज़ीरो है वो यहाँ बन गया। अब भी यूनिक नहीं हुआ है, देखिए one zero one, one zero one unique नहीं है, एक जैसा है। अब अगला स्टेप भी क्या है, सेम मैं कहानी करूँगा कि इनको यूनिक बनाने के लिए फोर्थ टाइम विजिट करूँगा। जो एक जैसे हैं ना उनको मैं क्या करूँगा चेंज, ये दोनों एक जैसे थे, इन दोनों को एक जैसे था तो इसको तो वन को ज़ीरो बना दिया, ये वाला वन एज it is रखा, ठीक है, ये काम खत्म। ये already one zero zero unique है, ठीक है। इस केस में आ जाओ, ये भी यूनिक है। अच्छा जो यूनिक है ना उसको लास्ट वाले को कैरी फॉरवर्ड कर देता हूं, कोई फर्क नहीं पड़ता, इसको लास्ट वाले को कैरी फॉरवर्ड कर देता हूं। ये भी यूनिक है, लास्ट वाले को कैरी फॉरवर्ड कर देता हूं। अब ये देखो zero one zero, zero one zero unique है, लास्ट वाले को ही कैरी फॉरवर्ड कर देता हूं, एज it is लिख देता हूं। फिर यहाँ पे ज़ीरो वन वन ये भी यूनिक है, इसको लास्ट वाले को वन। ये देखिए एक जैसा है। इस ग्रुप में मैं क्या करने वाला हूं, दो टुकड़े कर रहा हूं।
इस वन को मैंने क्या कर दूँगा, ज़ीरो लिख दूँगा, इस वाले को मैं टच नहीं कर रहा। ये ज़ीरो ज़ीरो है ना तीन बार, ये भी यूनिक है तो लास्ट वाले को एज it is छोड़ दिया। अब देखते हैं ये सेम सेटिंग यहाँ होती है कि नहीं। वन ज़ीरो वन ज़ीरो, देखिए ये वाली सेटिंग यहाँ हो रही है, वन ज़ीरो वन ज़ीरो ये वाला हो गया, ठीक है, बिल्कुल ये मैंने कर दिया। फिर ये इसके साथ हो गया, ये वन ज़ीरो वन ज़ीरो इसके साथ सेटिंग होगी, वन ज़ीरो वन वन। अब देखो वन ज़ीरो वन वन करोगे, वन ज़ीरो वन वन में ये वाला वन वन हो गया, वन ज़ीरो वन वन यहाँ पे भी मैंने इसकी सेटिंग कर दी। वन ट्रिपल ज़ीरो करोगे तो वन ट्रिपल ज़ीरो ये वाली बन गई, ये लीजिए वन ट्रिपल ज़ीरो की सेटिंग मैंने यहाँ पे कर दी, राइट। फिर one one double zero, one one double zero की सेटिंग ये देखो ये वाली होगी, वन वन डबल ज़ीरो की सेटिंग, चार बार वन, चार बार वन वाला जो है बल्ब है ये वाला यहाँ पे हो गया। One G zero one zero zero, zero one और ज़ीरो ज़ीरो ये वाला जो सेटिंग है यहाँ पे आ गया, ज़ीरो वन डबल ज़ीरो हो गया, ज़ीरो ट्रिपल वन हो जाएगा। फिर ज़ीरो ट्रिपल वन कहाँ पे होगा, देखो ज़ीरो ट्रिपल वन ये वाला हो गया, ये वाली सेटिंग ज़ीरो ट्रिपल वन की होगी। Double zero one zero, double zero one zero ये वाली सेटिंग यहाँ पे होगी, double zero one one, double zero one one यहाँ वाली इसकी सेटिंग होगी। अब लास्ट में ट्रिपल ज़ीरो वाला बचा ना, अब देखिए अगर ये चार ज़ीरो वाला करा तो ये चार ज़ीरो वाला हो गया, यूनिक मैपिंग होगी। अगर यूनिक मैपिंग होगी तो first visit, second visit, third visit, fourth visit, चार विजिट है वो आंसर होगा किसमें, अगर आपके टेन स्विचेस हैं। ज़्यादातर बच्चे ना नाइन विजिट कह रहे हैं, वो बिल्कुल रॉन्ग होगा, ध्यान में रखना। करेक्ट आंसर है फोर विजिट। I hope आपने puzzle एंजॉय किया होगा। Thank you very much.